Hello viewers, welcome back to my channel. दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि आप सब बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे। Dilli Ke Lazeez khane में हम आपका बहुत बहुत ज़्यादा वेलकम करते हैं। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे purani Dilli Jama Masjid के chicken fry की रेसिपी, और इसकी रेसिपी हम आपको बहुत ईजी देंगे। प्लीज़ दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल बटन दबा दें, जिससे आपको हमारी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो चलें दोस्तों इसे बनाना शुरू करते हैं। ये देखें, ये हमने चिकन की लेग लिए हैं, लेग पीस लिए हैं चिकन के दो, और इसके अंदर देखिए इस तरह हमने कट लगा लिए हैं, जिससे जब हम मैरिनेट करेंगे तो ये मसाले अच्छे से जाएंगे इसके अंदर। और इसे हमने अच्छे से वॉश भी कर लिया है चिकन को, आप देख सकते हैं। सबसे पहले हम चिकन के अंदर हाफ़ टी स्पून नमक डाल देंगे, तो हाफ़ टी स्पून आप नमक डाल दें इसके अंदर, और वन टीस्पून हम इसके अंदर गार्लिक पेस्ट ऐड करेंगे। लहसुन का पेस्ट डाल दें आप एक चम्मच, और नमक और लहसुन के पेस्ट को हम चिकन के ऊपर अच्छे से लगा लेंगे। देखें इस तरह आप सारे कट में और चिकन के ऊपर अच्छे से इसको लगा लीजिए, जिससे चिकन की स्मेल भी ख़त्म होगी और ये अंदर से जूसी बनेगा। और इसे हम पंद्रह से बीस मिनट के लिए ढककर रखेंगे। तो ये देखें दोस्तों, पंद्रह से बीस मिनट हमने इसे ढककर रखा था और ये मैरिनेट हो गया है। फर्स्ट मैरिनेशन दे दी है हमने इसको। और अब हम इसकी नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ चलते हैं। इसके अंदर हम आधा नींबू का रस डाल देंगे, तो आप आधा नींबू का रस ऐड कर दीजिए इसके अंदर। और कुछ मसाले जाएंगे इसके अंदर जो इस तरह हैं। ये देखें, ये हम one teaspoon red chilli powder डालेंगे, क्वार्टर टी स्पून हम इसके अंदर हल्दी पाउडर, हाफ़ टी स्पून गरम मसाला, हाफ़ टी स्पून कुटा भुना हुआ ज़ीरा, और ये देखें हाफ़ टी स्पून चाट मसाला, और वन टीस्पून हम इसके अंदर कोरिएंडर पाउडर डालेंगे, धनिया पाउडर। और ये बिल्कुल थोड़ा सा नमक डालेंगे क्योंकि नमक हमने इसके अंदर ऑलरेडी डाल रखा है। तो नमक आप इतना डालें कि मसालों के मुताबिक नमक डाल दें आप। और टू टेबल स्पून हम इसके अंदर ये देखें बेसन डाल देंगे। तो बहुत ज़्यादा बेसन नहीं जाता इसके अंदर, सिर्फ दो चम्मच आप बेसन डालें। और टू टेबल स्पून ही हम इसके अंदर कॉर्नफ्लावर डालेंगे, जिससे ये क्रिस्पी बनेगा। हम इसके अंदर अंडा ऐड नहीं करेंगे, अंडे के बिना ही हमारा चिकन बहुत ही अच्छा क्रिस्पी बनेगा। आप देखेंगे कि इसकी कोटिंग भी नहीं हटेगी। मसालों को हम अच्छे से लगा लेंगे और देखें बिल्कुल थोड़ा सा पानी लेंगे, जिससे ये थोड़ा गीला हो जाए। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालिएगा, बिल्कुल थोड़ा सा पानी डालिए और इसको अच्छे से इसको मसालों को इस तरह लगा लीजिए हाथों से। और सारी कट्स में भी हम मसाला लगा लेंगे, जिससे ये अंदर से भी टेस्टी बनेगा, चिकन फीका नहीं निकलेगा। थोड़ा सा पानी और डाल देते हैं और इसकी अच्छे से मसाज करेंगे चिकन की मसाले से। ये देखिए इस तरह सारे कट्स में हम मसाला लगाएंगे और इसे हम मैरिनेट करने के लिए रख देंगे ढककर।
तो मैं इसे अभी एक घंटे के लिए रख रही हूँ। अगर आपके पास जितना टाइम हो आप रख सकते हैं, अगर आपको थोड़ी जल्दी है तो जल्दी भी फ्राई कर सकते हैं। तो ये देखें, ये मैंने इसे एक घंटे मैरिनेशन दी है अच्छे से, ये अच्छे से मैरिनेट हो गया है। और ऑयल भी हमने गरम करने रख दिया है। ये मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है, अगर आप चाहें तो कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। और चिकन के पीसेस को हम इसके अंदर डाल देंगे। तो ये देखिए, एक एक पीस करके मैं फ्राई करूँगी और लो फ्लेम पे मैं अभी इसे फ्राई करूँगी, जिससे ये चिकन भी अंदर से टेंडर हो जाएगा, अच्छे से गल जाएगा चिकन। ये देखें, एक साइड से पहले हम इसे फ्राई होने देंगे चार से पाँच मिनट के लिए, फिर हम इसकी दूसरी साइड चेंज कर देंगे, उसे भी फ्राई करेंगे। आप देख सकते हैं कितना अच्छा ये फ्राई हो रहा है। ये देखें, इसकी मसाले की कोटिंग भी नहीं हटी है फ्राई करने में। और हमने इसके अंदर अंडे का भी इस्तेमाल नहीं किया है। पुरानी दिल्ली में जो हमारा Chicken Fry मिलता है उसके अंदर अंडा नहीं जाता, ना दही जाता और ना ही उसके अंदर कसूरी मेथी जाती है। तो ये हम बिल्कुल आपके लिए पुरानी दिल्ली का Chicken Fry की रेसिपी लेकर आए हैं। ये देखें, ये चिकन का लेग अच्छे से फ्राई हो गए हैं, आप देख सकते हैं। इसे हम निकाल लेते हैं और दूसरा पीस भी हम इसी तरह फ्राई करेंगे। इसे हम रख लेंगे एक के नैपकिन के ऊपर, जिससे इसका एक्स्ट्रा भी ऑयल आ जाएगा। तो ऑयल हमने गरम कर लिया है और दूसरा पीस भी हम केयरफुली डालेंगे इसके अंदर। ये देखें, इसको भी हम अच्छे से फ्राई करेंगे और फ्लेम हम लो कर देंगे। तेल गरम करने के बाद फ्लेम आप लो कर दें, क्योंकि चिकन अंदर से कच्चा रह जाएगा। अगर आप इसे हाई फ्लेम के ऊपर करेंगे तो चिकन आपका अंदर से कच्चा रह जाएगा और वो बिल्कुल वेस्ट होता है। जब चिकन अंदर से कच्चा रह जाता है तो वो खाया भी नहीं जाता। ये देखिए, एक साइड हमने पाँच मिनट फ्राई कर लिया है और इसकी साइड चेंज कर दी है। दूसरी साइड से भी हम इसे लो फ्लेम के ऊपर फ्राई करेंगे और इसे हम निकाल लेते हैं। ये अभी हमने दोनों चिकन के पीसेस को एक बार फ्राई किया है। पुरानी दिल्ली में जो हमारा Chicken Fry मिलता है वो अच्छा क्रिस्पी होता है। चिकन की शॉप पर वो पहले Chicken Fry एक बार कर कर रख लेते हैं, फिर वो हाई फ्लेम के ऊपर फ्राई करते हैं। तो ये देखिए, हम पाँच मिनट बाद दोनों पीसेस ऑयल के अंदर डाल देंगे हाई फ्लेम के ऊपर। तीन से चार मिनट के लिए सिर्फ हम इसे फ्राई करेंगे, जिससे ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा क्रिस्पी बनेगा। तो ये देखें दोस्तों, सिर्फ मैंने तीन से चार मिनट इसे हाई फ्लेम के ऊपर दोबारा फ्राई किया है, जिससे ये अच्छा क्रिस्पी हो गया है चिकन। और दोनों पीसेस हम चिकन के निकाल लेंगे। ये देखें कितना अच्छा क्रिस्पी फ्राई हुआ है और इसकी कोटिंग बिल्कुल भी नहीं हटी है। आप हमारी रेसिपी के साथ जाके ये पुरानी दिल्ली वाला Chicken Fry ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपका Chicken Fry बहुत ही ज़्यादा अच्छा होगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी एंड जूसी बनेगा। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करें और हमें कमेंट्स करके बताइएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। और अपनी फैमिली फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें हमारी रेसिपीज़ को। नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी एक नई मज़ेदार रेसिपी के साथ। Thank you for watching.